Hello everybody, welcome to Mystic World 11.11. ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे आपके person की current feelings और thoughts आपके लिए आज क्या है ये सारे star science की reading है, ये एक short reading है और बिल्कुल timeless है सो देखते हैं आपके person की feelings और thoughts हमारे पास है five of pentacles the magician, ace of pentacles, page of pentacles, the lovers three of swords, nine of pentacles and then knight of wands so bottom of the deck पर हमारे पास है three of wands so so far ये बहुत ही जादा positive energy है I feel यहाँ पर Gemini, इसके लावा Pisces, Sagittarius, Aries ये star sign यहाँ पर बहुत strong है Taurus Virgo, Capricorn भी ये star signs है लेकिन आपने energy पर focus करना है अगर energy आपसे match करती है तो बिल्कुल आपकी reading है so ये इनसान क्या feel कर रहे है really feel के तो pressure feel कर रहे है आपके person pressure in a sense कि I need to do something मतलब मुझे इस connection को मजबूत करना है मुझे इस इनसान को खोना नहीं है वो आपको खोने का pressure feel कर रहे है हो सकता है कि आपने उनसे कुछ कहा है मतलब आपने कोई उनको timeline दी है या आपने उनको कोई ultimatum दीया है या आपने कुछ उनसे बोला है और ये भी हो सकता है कि आप उनसे नाराज है ये भी हो सकता है कि आप लोगों की separation है separation नहीं भी है I just feel कि आपके person for whatever reason एक pressure feel कर रहे है इस connection को लेकर आपको लेकर या नी उनको एक need feel होरी है कि मुझे जो भी करना है चल्दी करना है मुझे कोई action लेना है अब और इंतजार नहीं हो पाएगा या अब मैं इस इंसान को और इंतजार नहीं करवा सकता है जो भी करना है मुझे अब करना होगा so basically ये इनसान आपको कुछ offer करना चाहते है basically आप जो manifest करना चाह रहे हैं काफी टाइम से इस connection में वो manifest होने वाला है आपकी wish पूरी होने वाली है with this magician energy ये आपकी energy है अगर आप मेंसे कुछ लोग conscious effort कर रहे हैं manifest कर रहे हैं अपने partner की तरफ से कोई move कोई action तो वो चीज़ हो रही है manifest अगर commitment आप manifest कर रहे हैं कि ये इनसान आपसे जल्दी commitment करें तो वो बहुत जल्दी आपको मिलने वाली है क्योंकि ये इनसान अपने आपको prepare कर रहे है and with the three of swords ये भी हो सकता है कि आपने उनसे बोला है कि you have to choose right ये भी हो सकता है कि आप में से कुछ लोगों में कोई third party enter हो गई ये भी हो सकता है कि उनके घरवालों ने किसी और को उनके लिए देखा और आपने उनसे ये बोल दिया कि देखो you have to choose अब आपको या तो मेरे लिए stand लेना पड़ेगा या फिर आपको मुझे छोड़ना होगा अब आरिया पार होगा कुछ लोगों के लिए literally ये situation हो सकती है और आपके person को अब pressure feel हो रहा है कि हाँ मुझे अब कोई final decision लेना होगा और वो decision ये है कि ये इनसान आपको छोड़ना नहीं चाहते है ये इनसान आपकी जिन्दगी से नहीं जाना चाहते है और ये आपको ही choose करेंगे मैं ये तो नहीं कह सकती कि ये इनसान फॉरन ही आपके साथ सैटल डाउन हो जाएंगे बट I do feel कि कुछ ना कुछ वो ऐसा जरूर करेंगे कोई action उनकी तरफ से ऐसा जरूर होगा कि आपको एक तसल्ली होगी आपको ये feel होगा कि हाँ अब हम सही direction में जा रहे है अब ये रिष्टा सही direction में जा रहे है तो आप बड़ा relax feel करेंगे I feel यानि कि आपको feel होगा कि आपके person ने आपको choose किया है आपके लिए stand लिया है basically तो आपके person बहुत जादा एक pressure से गुजर रहे है इस present time में और उन्हें ये डर है कि वो आपको खो देंगे और आपको खोने की तकलीफ बहुत जादा होगी अगर उरोने आपको खो दिया तो वो नहीं कोना चाहते हैं आपको ये message बहुत जादा strongly आ रहा है so I feel कि ये इनसान बहुत inconsistent रहे हैं आपकी life में मतलब बड़े अपने mood के हिसाब से चलें कभी बात करना, कभी ना करना कुछ बताना ना irresponsibility, show करना इस तरह की चीज़ें करते रहे हैं but I really feel कि deep down उनके दिल में हमेशा आपके लिए true love रहा है और अब जाकर उनकी personality में थोड़ा ठहराव आना शुरू हो गया है थोड़ी maturity आना शुरू हो गई है और वो ये समझ रहे हैं कि अब उन्हें seriously चीज़ों को लेना पड़ेगा अब वो ऐसे in and out नहीं कर सकते हैं तो अब कुछ ऐसा हो गया है आप लोगों का मौमला कि आपके person को seriously चीज़ों को लेना पड़ेगा so I do feel कि ये इनसान seriously चीज़ों को ले रहे है और कोई serious or final decision करने वाले हैं इस connection के लिए so ये आप लोगों की quick energy update थी